Assalamualaikum, कैसे हैं प्यारे प्यारे व्यूअर्स। सो iftar special recipe में आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ पनीर काठी रोल, वो भी आपके इफ्तार के लिए। तो जल्दी से इस मज़ेदार रेसिपी को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मैंने लिया है यहाँ पर एक बोल, बोल में ऐड कर रही हूँ मैं डेढ़ कप मैदा। तो हम जो इसका पराठा बनाएंगे वो मैदे से बनाएंगे, अगर आप चाहें तो इसे आटे से भी बना सकते हैं। इसमें ऐड कर देंगे हम हाफ़ टी स्पून नमक और वन टीस्पून भरकर ऑयल। तो मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल या और कोई ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। इसे अभी ड्राई मिक्स करेंगे ऐसे ही, जिससे नमक हमारा अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक परफेक्ट डो तैयार कर लेंगे। तो डो आपका ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, थोड़ा मीडियम होना चाहिए। देखिए हमने इसको गूंद लिया है। इसको हम रख देते हैं दस मिनट के लिए ढककर। और अब मैं इसकी फिलिंग तैयार करते हैं जो हम इसमें फिल करेंगे। तो सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पर एक पैन। पैन में ऐड किया है मस्टर्ड ऑयल, और मस्टर्ड ऑयल जैसे ही हमारा गर्म हो जाएगा तो मैंने इसमें ऐड कर रही हूँ बारीक कटे हुए शिमला मिर्च और एक मीडियम साइज़ का टमाटर। मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च थी जिसे लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया था, और मीडियम साइज़ का ही टमाटर था। इन दोनों को हमने लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया था। साथ ही इसमें ऐड कर रही हूँ अनियन। आप शिमला मिर्च टमाटर के साथ ही अनियन को ऐड कर लें। मुझसे अनियन मैं भूल गई थी तो इसलिए मैं बाद में ऐड कर रही हूँ, लेकिन आप साथ में भी ऐड कर सकते हैं। इन सभी को दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर ऑयल में फ्राई करेंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे कुछ ड्राई मसाले, जिसमें हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा powder, half teaspoon red chilli powder, taste के अकॉर्डिंग नमक। इन सभी को भी हम मिक्स करेंगे अच्छे से इन वेजीज़ के साथ। और हम बना रहे हैं पनीर काठी रोल इफ्तार के लिए, तो बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है ये। एक बार मेरे कहने से इफ्तार में इस रेसिपी को ज़रूर शामिल करिएगा। अब इसमें ऐड कर देंगे हम पनीर। पनीर को मैंने लंबे लंबे स्लाइसेस में कट किया हुआ है और पनीर को हल्के हल्के हाथों से इसमें मिक्स कर देंगे वेजीज़ के साथ। एक से दो मिनट लगेंगे आपको पनीर को, जिससे पनीर में सारे जो हमने इसमें मसाले डाले हैं उसका फ्लेवर आ जाए। तो एक से दो मिनट तक इसे हल्के हल्के हाथों से चलाते हुए मिक्स कर देंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे एक बड़े चम्मच के हिसाब से टमाटो केचप। नहीं है तो आप चिली सॉस भी ऐड कर सकते हैं इसमें। देखिए काफ़ी अच्छे से हो चुका है। अब इसको ठंडा होने के लिए हम एक साइड रखते हैं। करीब दो से तीन मिनट में ये हमारा अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। अब चलते हैं हम पराठे की तरफ। तो सबसे पहले हम रोल बनाने के लिए पराठा इसका रेडी करेंगे। तो जितना भी आपको बड़ा छोटा या पतला मोटा रखना है आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे तीन से चार के करीब पराठे बनाऊंगी और फिर उसमें हम फिलिंग करेंगे। जो हमने फिलिंग तैयार करी थी तो इस पर सूखा आटा लगाना है और नॉर्मल पराठे की तरह इसको बेल लेना है, जैसे हम नॉर्मल गोल गोल रोटी बनाते हैं। तो मैं इसे थोड़ा मीडियम रखूँगी, ना ही ज़्यादा पतला रखूँगी और ना ही ज़्यादा मोटा रखूँगी।
तो सूखा आटा लगाकर हम इसे बेल लेंगे। देखिए ये ना ही ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा मोटा। तवे को हमने गर्म होने के लिए रख दिया है और गर्मा गर्म तवे पर इस पराठे को हम डाल देंगे। तो देखिए ये अच्छे तरीके से गोल गोल हमारा बिल गया है। अब इसको हम गर्मा गर्म तवे पर डाल देते हैं और जब इस पर बबल्स आने लगेंगे तो हम इसकी साइड को चेंज कर देंगे। तो देखिए इस पर बबल्स आने लगे थे, हमने इसकी साइड को चेंज कर दिया है। दूसरे साइड से भी हम इसको सीखने देंगे और फिर हम इसको हल्का हल्का ऑयल लगाकर पराठे की तरह फ्राई कर लेंगे। अब हम इस पे ना थोड़ा थोड़ा ऑयल लगाकर और फिर इसे पराठे की तरह तलना शुरू कर देंगे। तो मैं ब्रश की हेल्प से इसमें ऑयल लगा रही हूँ। दोनों साइड से हम इसे गोल्डन ब्राउन करेंगे, जैसे हम पराठे बनाते हैं ना, सेम वैसे ही हमें बना लेना है दोनों साइड से। बहुत ही आसान रेसिपी है। देखिए हमने कुछ ज़्यादा इसमें इंग्रेडिएंट और ज़्यादा वेजीज़ का भी यूज़ नहीं किया है। वैसे आप अपनी पसंद की कोई भी वेजीज़ ले सकते हैं, लेकिन मुझे पनीर काठी रोल में सिर्फ ये ही तीन वेजीज़ पसंद होती हैं तो मैं इन तीनों को ही ऐड करती हूँ। देखिए पराठा हमारा दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो चुका है, रेडी हो चुका है। अब हम इसकी फिलिंग करके आपको दिखा देते हैं। सेम हमें ऐसे ही सारे पराठों को तैयार कर लेना है। तो पराठे को हमने तैयार करके रख लिया एक साइड और इसमें अब हम सिंपली जो हमने फिलिंग पनीर की तैयार करी थी काठी रोल वाली, वो फिलिंग हम इसमें डाल देंगे। इसमें ऐड कर देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मेयोनीज़, जितनी आप खाना पसंद करते हैं। तो मैं तीन चम्मच इसमें मेयोनीज़ ऐड कर रही हूँ। तो मैंने फ़न फूड्स की यहाँ पे मेयोनीज़ ली है, मुझे इसी का फ्लेवर पसंद है। आप कोई भी मेयोनीज़ ले सकते हैं। इसको ऐसे कवर कर देंगे, चाहे तो आप टूथपिन लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसको सिल्वर फॉइल में कवर कर रही हूँ। इससे हमारे बिल्कुल ये जब आप इसे इफ्तार में शामिल करेंगे तो ऐसे लगेगा कि आपने इसको ज़ोमैटो से या स्विगी से ऑर्डर करके मंगाया है, बिल्कुल बाहर वाली फीलिंग आएगी। और घर में अगर छोटे बच्चे हैं ना तो उन्हें तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो देखिए कितना आसान है ना ये रोल बनाना। इस रोल को ज़रूर ट्राई करिएगा, कमेंट में बताइएगा आपको ये रेसिपी।